भाई लोग सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, हमको यहाँ पर lazypay app पे ऑनलाइन घर बैठे पूरे यहाँ पर साठ हजार रुपये का loan अप्रूव किया गया है, आपके सामने यहाँ पर है। हम इस ऐप पे कम से कम तीन हजार रुपये से लेके साठ हजार रुपये तक loan अप्लाई कर पाएंगे। तुरंत हमको loan मिल जाएगा, पैसे मिल जाएंगे और हम अपने loan पे इस ऐप पे ज्यादा से ज्यादा यहाँ पर अट्ठारह महीने का ई एम आई करवा पाएंगे, कम से कम तीन महीने का करवा पाएंगे। अगर मैं यहाँ से पूरा जो है साठ हजार का loan अप्लाई करता हूँ तो हमारे loan पे इक्कीस सौ चौबीस रुपये प्रोसेसिंग फीस कट जाएगा और बाकी का सत्तावन हजार आठ सौ छिहत्तर रुपये हमारे बैंक अकाउंट पे क्रेडिट हो जाएगा। अगर मैं यहाँ से साठ हजार का loan अप्लाई करूंगा पूरा, तो जैसा कि आपके सामने यहाँ पर है, आप लोग देख सकते हो। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक बहुत ही कमाल का loan ऐप जो है लेके आया हूँ, जिस ऐप पे आप जो है घर बैठे अपना loan अप्लाई कर पाओगे। तुरंत आपको loan मिल जाएगा, पैसे मिल जाएंगे। अगर आपको पैसे की जरूरत है और आप जो है घर बैठे अपना loan अप्लाई करना चाहते हो तो आइए मैं आपको लाइव जो है loan अप्लाई करने का प्रोसेस करके दिखाता हूं। अगर आपको अप्लाई करना है तो उसके लिए आप एक काम करना, सबसे पहले आप जो है lazypay app को डाउनलोड करके यहाँ पर ओपन कर लेना, अगर आपको loan अप्लाई करना है घर बैठे तो। अब भाई लोग जैसे ही आप जो है lazypay app को डाउनलोड करके ओपन करोगे, ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। आप एक काम करना, अपना यहाँ पर एक मोबाइल नंबर डाल के नीचे चले आना, यहाँ पर गेट स्टार्टेड पे टैप कर देना। आपके मोबाइल नंबर पे एक यहाँ पर ओ टी पी जाएगा, ओ टी पी डाल के नीचे से आप जो है वेरीफाई कर देना। आपका ओ टी पी यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। फिर आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा अपना डिवाइस यहाँ पर वेरीफाई करने का। तो आप एक काम करना, नीचे चले आना, यहाँ पर टैप कर देना वेरीफाई this device. यहाँ पर टैप करोगे आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा अपना सिम यहाँ पर सेलेक्ट करने का। जो मोबाइल नंबर आपने डाला था वही वाला सिम आप यहाँ पर सेलेक्ट करके सेंड पे टैप कर देना। आपका डिवाइस यहाँ पर वेरीफाई किया जाएगा। थोड़ा सा आप यहाँ पर वेट कर लेना। आप भाई लोग वेट करने के बाद आपका डिवाइस यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा और आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा ऐप की सारी परमिशन यहाँ पर वन बाय वन जो है अलाउ करने का। तो आप एक काम करना, नीचे चले आना, अलाउ एक्सेस पे क्लिक करके सारी परमिशन यहाँ पर वन बाय वन आप जो है अलाउ कर देना। फिर आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा अपना डिटेल यहाँ पर डालने का ऐप पे। तो आप एक काम करना, अपना पूरा डिटेल यहाँ पर डाल देना। सबसे पहले अपना पूरा नाम जो आपके पैन कार्ड आधार कार्ड पे होगा, फिर अपना एक ईमेल आईडी, अपना डेट ऑफ बर्थ, ये तीन चीजें आप जो है डाल के नीचे चले आना। यहाँ से आप जो है कंटिन्यू पे टैप कर देना। फिर आपका lazypay app पे अकाउंट यहाँ पर ओपन हो जाएगा, आप लोग देख सकते हो। उसके बाद अगर आपको इस ऐप पे loan अप्लाई करना है तो इस ऐप पे आपको दो तरह का loan जो है मिलता है। पहला, आप यहाँ से पे लेटर loan अप्लाई कर पाओगे और दूसरा आप यहाँ से एक्सप्रेस कैश लोन अप्लाई कर पाओगे, जिसपे आपको अप टू पांच लाख रुपए तक loan जो है दिया जाएगा। तो ये दो तरह का loan आप यहाँ से अप्लाई कर पाओगे, ठीक है।
तो भाई लोग मैं आपको इस ऐप पे जो है एक्सप्रेस कैश loan जो है अप्लाई करके दिखाता हूं, जिसपे आपको अप टू पांच लाख रुपए तक loan मिलेगा, जिसको आप जो है इंस्टेंट अपने बैंक अकाउंट पे ले पाओगे। इसके लिए आप एक काम करना, आप यहाँ पर टैप कर देना एक्सप्रेस कैश। यहाँ पर टैप करोगे आपके सामने एक्सप्रेस कैश loan अप्लाई करने का पेज ओपन हो जाएगा। आपको ये loan कम से कम यहाँ पर पांच मिनट के अंदर मिल जाएगा और जीरो पेपर वर्क यहाँ पर है, ठीक है। कोई आपको पेपर वर्क नहीं करना है, loan आपको मिल जाएगा पांच मिनट के अंदर। अगर आपको अप्लाई करना है तो आप जो है नीचे चले आना, नीचे में अपना पूरा डिटेल आप यहाँ पर डाल देना, जैसे कि अपना फर्स्ट नेम लास्ट नेम जो आपके पैन कार्ड पे होगा, अपना डेट ऑफ बर्थ, अपना जेंडर, और नीचे चले आना अपना पिन कोड, अपना एम्प्लॉयमेंट टाइप, क्या चीज करते हो वो चीज आप यहाँ पर क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना। अगर आप कहीं जॉब करते हो तो आप यहाँ पर सैलरी वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना। अगर आपका कोई बिजनेस है, कोई दुकान है, तो आप यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड जो है सेलेक्ट कर लेना। फिर और नीचे आओगे, अपना इनकम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना, कितना पैसा महीने कमाते हो वो चीज आप यहाँ पर डाल के नीचे चले आना। फिर आप यहाँ पर अपने पैन कार्ड का पूरा नंबर डाल के नीचे चले आना, अपना रीजन जो है बता देना किस वजह से आप यहाँ पर इस ऐप पे loan अप्लाई कर रहे हो। एक रीजन यहाँ पर क्लिक करके सेलेक्ट करके दोनों टर्म एंड कंडीशन को नीचे से अलाउ कर देना। फिर आप यहाँ पर टैप कर देना चेक एलिजिबिलिटी। आपकी एलिजिबिलिटी यहाँ पर चेक की जाएगी कि आपको इस ऐप पे कितने रुपए का loan जो है दिया जाए। तो आप यहाँ पर एक आध मिनट का वेट कर लेना, आपके सामने आपका loan का अमाउंट यहाँ पर आ जाएगा, जितना loan आपको इस ऐप पे मिलना होगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग देख सकते हो भाई लोग, हमको यहाँ पर LazyPay app की तरफ से पूरे साठ हजार रुपए का loan जो है दिया जा रहा है। हम यहाँ पर मैक्सिमम साठ हजार का loan अप्लाई कर पाएंगे, कम से कम तीन हजार का कर पाएंगे। तो अपना loan का अमाउंट आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना। मैं तो यहाँ पर पूरा अप्लाई नहीं करूंगा, मैं आपको यहाँ पर हिसाब पे सोलह हजार रुपए का loan अप्लाई करके दिखाता हूँ। हम यहाँ पर अमाउंट में सोलह हजार सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपके loan पे जितना आपका प्रोसेसिंग फीस कटेगा वो चीज आपको यहाँ पर मिल जाएगा, जितना पैसा आपके बैंक अकाउंट पे आएगा वो चीज यहाँ पर आपको बताया जाएगा। अगर मैं यहाँ से सोलह हजार का loan अप्लाई करूंगा तो हमारे बैंक अकाउंट पे पंद्रह हजार चार सौ तैंतीस रुपये आएंगे। बाकी का इतना पैसा हमारा यहाँ पर कट जाएगा प्रोसेसिंग फीस पे। ये सब आप यहाँ पर चेक कर लेना। फिर नीचे चले आना, यहाँ पर आप जो है सेलेक्ट कर लेना अपने loan पे कितने महीने का ई एम आई आप यहाँ पर करवाना चाहते हो। नौ महीने का करवाना चाहते हो, छह का करवाना चाहते हो, तीन का करवाना चाहते हो, वो चीज आप यहाँ पर क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना। जितना आपका ई एम आई होगा बगल में आपको मिल जाएगा। तो वो चीज आप यहाँ पर क्लिक करके सेलेक्ट करके नीचे से आप जो है कंटिन्यू पे टैप कर देना। फिर आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा अपना बैंक अकाउंट यहाँ पर ऐड करने का, जिस बैंक अकाउंट पे आपको आपका loan का पैसा मिलेगा। तो आप एक काम करना, अपना बैंक का यहाँ पर नाम जो है सेलेक्ट कर लेना, किस बैंक पे आप जो है पैसा लेना चाहते हो। नाम सेलेक्ट करने के बाद अपना अकाउंट नंबर अकाउंट नंबर ये चीज आप जो है डाल के नीचे से यहाँ पर कंफर्म जो है कर देना, आपका अकाउंट यहाँ पर ऐड हो जाएगा। फिर आपको अपना ई मैंडेट करना होगा ताकि loan का पैसा ई एम आई आपके बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिक यहाँ पर कट हो जाए। तो आप एक काम करना, ई मैंडेट करने के लिए आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिल जाएंगे, पहला नेट बैंकिंग, दूसरा यहाँ पर ए टी एम डेबिट कार्ड। तो यहाँ पर सेलेक्ट करके आप जो है कर लेना। मैं यहाँ पर नेट बैंकिंग से करके आपको आगे का प्रोसेस करके दिखाता हूँ। अब भाई लोग जैसे ही आप अपना ई मैंडेट यहाँ पर कंप्लीट कर लोगे आपका काम यहाँ पर हो जाएगा। थोड़ा सा आप यहाँ पर वेट कर लेना, यहाँ पर दस पंद्रह मिनट का वेट कर लेना। फिर आप अपना ऐप यहाँ पर दोबारा जो है ओपन करना बंद करके फिर आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। अपना यहाँ पर एक जो है loan का एग्रीमेंट आप जो है साइन कर देना, फिर loan का पैसा आपके बैंक अकाउंट पे आ जाएगा। इसके लिए आप जो है नीचे चले आना, कंटिन्यू पे टैप करके आपके सामने आपका loan आ जाएगा। इतना loan अप्लाई कर रहे हो, इतना यहाँ पर इंटरेस्ट होगा, इतने महीने के लिए होगा, टोटल रीपेमेंट आपको इतना जो है करना होगा। नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको आपकी ई एम आई मिल जाएंगी, कितना कितना पेमेंट आपको कौन कौन से ई एम आई पे करना है, सब कुछ आप यहाँ पर चेक कर लेना। अगर आपको loan अप्लाई करना है तो नीचे चले आना, प्रोसीड पे टैप कर देना। फिर आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा loan का एग्रीमेंट यहाँ पर साइन करने का। इसके लिए आपके मोबाइल नंबर पे एक यहाँ पर ओ टी पी जाएगा, ओ टी पी डाल के आप यहाँ पर टैप कर देना, आपका काम यहाँ पर हो जाएगा। आपका loan का पैसा आपके बैंक अकाउंट पे ट्रांसफर हो जाएगा। ओनली यहाँ पर दो तीन मिनट आप जो है वेट कर लेना, आपका loan का पैसा आपके बैंक अकाउंट पे ट्रांसफर किया जा रहा है, आप लोग देख सकते हो। तो भाई लोग ऐसे करके आप यहाँ पर ऑनलाइन घर बैठे अपने Lazypay app पे अपना loan अप्लाई कर पाओगे। मैंने आपको लाइव जो है loan अप्लाई करने का इस ऐप पे प्रोसेस करके दिखा दिया। ऐसे ही कर लोगे, loan आपको मिल जाएगा, पैसा पांच मिनट के अंदर आपके बैंक अकाउंट पे आ जाएगा। I hope आप करना जान गए होंगे। अगर आपको वीडियो जो है पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। साथ में अगर आपको ऑनलाइन अर्निंग करना है, घर बैठे पैसे कमाने हैं, तो यार हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, क्योंकि मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे कई सारे ऑनलाइन अर्निंग के कैशबैक ऑफर जो है देता रहता हूं। जल्दी जाओ ज्वाइन कर लो, लिंक आपको इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको अर्निंग करना है तो जल्दी जाओ ज्वाइन कर लो।